राजधानी पटना के आरजडी कारियाले के सामने सुक्रबार को बिहार पुलीस के एक जवान ने जम कर हाई वोल्टेज ड्रामा किया वह कभी पुलीस वाला धौस जमाता तो कभी देशभक्ति का पाठ पढ़ाने लगता इतना ही नहीं वह मेडिया कर्मियों के साथ भी उलज गया और बगजग करने लगा काफी देर तक उसकी हरकतों की वज़त से वहां हंगामे की स्थिती बनी रही सूचना मिलने पर कोटवाली थाने की पुलीस उसे पकर कर ले गई और थाने में पूछताच की गई बताया जारहाई की पटना के दनियावा थाने में पोस्टेड जवान आरजडी कार्याले के पास काफी देर से हंगामा कर रहा था वह वहां कुछ से कुछ बोल रहा था आरजडी कार्याले से निकलने वाले लोगों को भी वस्देश वक्त होने का ग्यान दे रहा था सरकार की नितियों की आलोचना भी कर रहा था, सूचना मिलने पर पहुँची, बोदवाले थाने की पुलीस उसे पकर कर अपने साथ थाने ले गई, कुछ लोग उसे बांसिक रूप से बिमार बताते तो कुछ लोग कह रहें कि वो साराव के नसे में हंगामा कर रहा है, आप पहले हमको पाचानिये, सबसे पहले मैं अपने प्रेश के बंदू को और परणाम करता हूँ, प्रेश के जितने भी हमारे नोजमान साती है, भाईयो बहनो मेरे प्यारे देश वासियों, सबसे पहले हम गुणोहार जोर के परणाम करते हैं परणाम करते हैं, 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 परणाम करते पोस्टिंग कहा है पोस्टिंग को थाना में है हिंदुस्तार के सिपाई पत्ला पले अड़े तो कहां पोस्टिंग यह बताओ ना यह मास्क लगा रखा है जिंदा इनसान को मानने का काम किया गया धर्ती पर पोस्टिंग कहा है यही बताओ ना इसी हालत बनाई हुई है क्या नाम कैं है नाम कैंडारा सबसे पहले तौह अपने देशभासियों को कर दाल है लांत सवासे नाम परण orientation- नाम कैंने नाम किया है मैं हु राकेश कुमार लुद्स्तान का सिपाही थम्मार कि ठाल है आपको प्रोट करा तूम आतंको बचारा का तूम पर अधर्थी पर पैसे होकूम उतकर बाटा है आप तुम्हारा बंदू कहा है बंदूक मिला है सरकार के होड़ से है आता है साहिए स्वास्ट भी वाकिष्ट साहिए